So hi everyone, welcome back, मैं Ishan. I hope you are good and fine. तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले class 10th term 1 board exams के बारे में। मेरे ख्याल से आप सभी के पास 3 महीने रह गए हैं टर्म फर्स्ट एग्जाम कंप्लीट होने के, और आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 मंथ स्ट्रेटेजी के बारे में बताने वाला हूँ। What to do, what should not to do अगर आपको अपने एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लाने हैं 40 आउट ऑफ 40। और ये बताऊंगा जो 10 मार्क्स जो आपके इसमें से रह गए, मतलब टोटल आपका 50 मार्क्स का होगा, और 10 मार्क्स जो रह गए हैं उनको कैसे लाने हैं प्रैक्टिकल में। तो आज सारी बात आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, एक भी पार्ट स्किप करा तो दिक्कत होने वाली है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक चीज आपको बता दूं कि मैंने Mcq class 10 science के लिए अपलोड कर दिए हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, उस वीडियो को जाकर देखिए और Mcq की अच्छे से प्रैक्टिस करिए। उसमें मैंने टॉप 30 Mcq रखे हैं एनसीईआरटी में से, काफ़ी ज़्यादा टफ Mcq मैंने रखे हैं। अगर आप टफ लेवल सोल्व कर लोगे तो आपको आसान जो है लेवल वो तो आसान लगने वाला है। तो उसमें मैंने काफ़ी अच्छे Mcq, टफ Mcq रखे हैं, एक बार जाकर गो थ्रू करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर मिल जाएगा। ओके, let's move. तो गाइज, uh, uh, मैं आपको बता दूं जो आपका टर्म 1 होगा, और ये class 10th की वीडियो नहीं, क्लास 12 सभी के लिए वीडियो है। जो आपका टर्म 1 होगा ये आपका 50 मार्क्स का होगा। ओके, we already know कि हाँ ये 50 मार्क्स का है। देखो यार, एनालाइज करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर हम कोई चीज़ करने जा रहे हैं तो उसका हमें एक छोटा मोटा एनालाइज जरूर पता होना चाहिए, ठीक है। ओके, तो यार ये जो 50 मार्क्स हैं ये हमारे अब के बाद डिवाइडेड है किसमें, 40 और 10 में, ठीक है। ये 40 मार्क्स आपका जो है वो Mcq होगा या कोई भी आपका एग्जाम होगा, मे बी ऑनलाइन हो मे बी ऑफलाइन हो, ये पक्का कंफर्म नहीं पता, बट हाँ ये 40 मार्क्स होगा। नेक्स्ट, ये आपका 10 मार्क्स जो होगा ये आपका होगा प्रैक्टिकल मार्क्स, प्रैक्टिकल हो गया, कॉपी चेकिंग हो गया, ठीक है। ओके, देखो इस 40 मार्क्स की तो हमने तैयारी कर ली, पर इस 10 मार्क्स को हमने कहीं पर कंसिडर करा नहीं कर रहे हम हम इस 10 मार्क्स को लाइटली ले रहे हैं, इसे लाइटली नहीं लेना है। ये 10 मार्क्स भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू 40 मार्क्स। देखा ये 10 मार्क्स रिलेटेड है आपका आ, मेरे ख्याल से कॉपी चेकिंग और practical marks, that will be depend on the teacher. तो आ, अपनी टीचर से अच्छी खासी बनाकर रखो, कोई क्वेश्चन समझना है एक बार फ़ोन कर लिया करो टीचर को कि आ, हमें ये मैडम या सर हमें क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा, तो इनफैक्ट टीचर को लगेगा कि हाँ बच्चा पढ़ने वाला या बच्चा कुछ ना कुछ तैयारी कर रहा है, तो इतना भरोसा यार दिला के रखो कम से कम, जिससे आपके 10 मार्क्स सिक्योर हो जाएं, ठीक है। तो ये 10 मार्क्स को भी कंसिडर करके रखो, टीचर से मिलते जुलते रहा करो, फोन पे बातचीत की हमें क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा बता दो, या फिर जो भी आपको पूछना है थोड़ी बातचीत करते रहते करो। ओके, और नेक्स्ट मूव करते हैं, ये 40 मार्क्स हम कैसे करें, इन 40 मार्क्स का कैसे करें। तो यार मैंने कुछ 3-4 पॉइंट्स आपके लिए रखे हैं, उन 3-4 पॉइंट्स में से कंसिडर करेंगे हम कि ये 40 मार्क्स कैसे स्कोर करें। ओके, और सबसे पहला पॉइंट इधर ही लिख रहा हूं मैं, इधर मेरे ख्याल से जगह वगैरह नहीं बच रही है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट जो मुझे लगता है that is the syllabus.
काफी क्या होते हैं, सिलेबस को एनालाइज नहीं करते हैं, प्रैक्टिस करनी स्टार्ट कर दी, कर दी, सिलेबस एनालाइज करा। Firstly you have to go through the syllabus. Syllabus कर लो आप डाउनलोड, ठीक है, सारा सिलेबस डाउनलोड कर लो पीडीएफ फॉर्म में, पीडीएफ में, और उसको जो है प्रिंट आउट निकलवा लो या कैसे भी करो, पर वो सिलेबस आपके निगाह में, आपके दिमाग में होना चाहिए कि हमें आपकी बार कितना पढ़ना है। तो first priority is your syllabus. Syllabus को देखो, अब की बार काफी ज्यादा चैप्टर रिड्यूस हुए हैं, अच्छे अच्छे चैप्टर रिड्यूस हुए हैं, तो इसका मतलब सिलेबस की प्रायोरिटी इज द मस्ट। काफी अच्छे अच्छे चैप्टर रिड्यूस हुए हैं आपके, और अच्छे इन द सेंस वो बड़े बड़े चैप्टर, डिफिकल्ट चैप्टर जो होते हैं वो रिड्यूस हुए हैं। ओके, तो हमारी पहली प्रायोरिटी क्या है कि हमें सिलेबस एनालाइज करना, फर्स्ट प्रायोरिटी अगर आपको ये 40 मार्क्स अचीव करने हैं। ओके, सेकंड की बात करते हैं। देखो यार, आपके पास क्या है, अ, अगस्त है पूरा, सितंबर, अक्टूबर, ठीक है, नवंबर के एंड में या नवंबर के मिडिल में एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो वो मैं गिन नहीं रहा हूं, मैं बस 3 मंथ गिन रहा हूं, हम 3 मंथ की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। देखो ये अक्टूबर में आपके जो है वो आ जाएगी दिवाली। अब हम किसी बच्चे को कह रहे हैं कि भैया तू दिवाली की तैयारी मत कर, पढ़ ले, वो नहीं पढ़ेगा, वो दिवाली बनाएगा। और दिवाली की तैयारी 10 दिन पहले से स्टार्ट हो जाती है, ये सभी को पता है। तो यार मैं ये चाह रहा हूँ कि अक्टूबर तो आपका आधा गया, ठीक है, हाफ अक्टूबर, हाफ अक्टूबर आपका दिवाली में गया, रक्षाबंधन हो गया, दुनिया भर की चीजें हैं, इसमें तो आपके फेस्टिवल आ गए। हमारे पास बस अगस्त सितंबर है खाली, अगस्त सितंबर खाली है हमारे पास। मतलब मैं क्या मान के चल रहा हूँ, नेट 2.5 मंथ मान के चल रहा हूँ मैं आपके लिए, Class 10th और ट्वेल्थ जो भी हैं, जो भी अपनी टर्म फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं। ओके, तो सिलेबस एनालाइज कर लिया, प्लस, प्लस Mcq की प्रैक्टिस करो जितनी ज्यादा कर सकते हो। मैंने टॉप 30 Mcq ऑलरेडी डाल रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक जरूर करो, बहुत ज्यादा फायदेमंद वाली वीडियो है वो आपके लिए। Mcq की तैयारी करो कैसे, ऑनलाइन, ठीक है, ऑनलाइन मैंने टॉप 30 डाला है, आप टॉप 100 की तैयारी करो, टॉप 30 मेरे ले लो, टॉप 70 कहीं और से ले लो, मिल जाएंगे आपको आराम से। उनकी तैयारी करो Mcq की, आराम से अच्छे से तैयारी करो। अगर ये, ये वाला जो ऑप्शन है ना, ये Mcq की तैयारी करने वाला, ये सेकेंडरी है। प्राइमरी ऑप्शन मैं आपको बताऊं, primary option is considered to be the NCERT। Primary option is considered to be the NCERT. जिसने एनसीईआरटी अच्छे से कर ली, लाइन बाय लाइन कर ली, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी कर ली, उसके ये 40 नंबर 200% कंफर्म है। एक होता है ना 100%, मैं गारंटी ले रहा हूं 200% की। If you have complete your NCERT line by line, that is line by line which gives a 200 completion of the 40 marks. तो ये 10 मार्क्स का तो मैंने आपको बता दिया क्या क्या करना है। 40 मार्क्स का सबसे पहला सिलेबस, दूसरी बात एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन, तीसरा Mcq और ऑनलाइन। इसका टाइम ना मिले, ये टफ लग रही है, ये तो कर कम से कम, ये तो करो कम से कम। प्लस थर्ड, ठीक है, राइटिंग थोड़ी ज्यादा गंदी आ रही है आज मेरी, मुझे लग रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको लीव करो, दिख तो रहा है ना, सबसे बड़ी बात है, ठीक है। थर्ड प्रायोरिटी क्या हम ले सकते हैं आपके लिए? Okay, third priority will be the note making.
मैंने ये चीज़ पहली वीडियो में भी डिस्कस करी थी, अब भी डिस्कस कर रहा हूँ। कभी कभी एक्चुअली होता क्या है, जब टीचर ऑनलाइन पढ़ाता है ना तो वो कुछ ऐसी चीज़ें बोल देता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम टाइम ऑफ व्यू के लिए। अब ऑनलाइन क्लासेस चल रही है आपकी, ऑनलाइन क्लासेस चलने के साथ साथ कुछ टीचर ऐसी चीज़ें पढ़ा रहा है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पर आप उनको लाइन बाय लाइन रीड नहीं कर पाते या आप एट द टाइम उसको कहीं लिख नहीं पाते। तो सबसे अच्छा ऑप्शन क्या है, स्क्रीनशॉट ले लो जो टीचर पढ़ा रहा है ऑनलाइन में, या फिर वो चीज़ कहीं ना कहीं लिख लो नोट की फॉर्म में। Note should not be exceed the two page, दो पेज से ज़्यादा नोट नहीं होने चाहिए, वरना वो किताब लेगी, नोट्स नहीं लेगी। कई कई बच्चे क्या होता है, दस दस पेज के नोट्स बनाने लगते हैं, वो किताब बना लेते हैं उसे। नोट की डेफिनेशन क्या है, ऐसे नोट जो एग्जाम टाइम पे बुलेट पॉइंट पे हों, जो कि आपको एक आइडिया दे दें एग्जाम टाइम पर कि ये वाले चैप्टर में पूरा समरी ये थी। समरी पढ़नी है हमें, हमें पूरी बुक नहीं बनानी, तो बुक नहीं बनाई तो नोट बनाने हैं। नोट को कितने पेज के होंगे, that is only for two page, ज़्यादा हद से दो पेज, एक पेज का ही बोलता हूँ मैं तो, हद से दो पेज कर लो Mcq के लिए, ठीक है। नेक्स्ट Mcq आ रहा है ना आपके, एक सेकंड मैं इसको रफी कर लेता हूँ, ठीक है। देखो यार Mcq आते हैं, एक तो थ्योरी बेस्ड होते हैं, ठीक है, Mcq आते हैं एक तो थ्योरी बेस्ड होते हैं और एक होते हैं प्रैक्टिकल। थ्योरी बेस्ड होते हैं, प्रैक्टिकल बेस्ड है मैंने आ, मान लेता हूं आपका न्यूमेरिकल बेस्ड आ गए होंगे, न्यूमेरिकल बेस्ड साइंस के लिए न्यूमेरिकल बेस्ड, मैथ में सोल्व करने वाला होता है। देखो कुछ Mcq ऐसे होंगे जिसमें आपको सोल्व करनी पड़ेंगी चीजें। सोल्व इन द सेंस कैसे, जैसे कोई न्यूमेरिकल आ गया, न्यूमेरिकल सोल्व करना पड़ता है। कुछ थ्योरी बेस्ड न्यूमेरिकल होते हैं, सॉरी कुछ थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे जिसमें क्या होगा, आ, जैसे मान लो कि आ, एक क्वेश्चन आ गया कि आ, जो आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है और आपका जो पोल है, ठीक है, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का कौन सा पॉइंट रहता है, बिल्कुल मिडिल वाला फोकस, तो डायरेक्ट वहां पर आपको टिक कर देना ऐसे। या फिर सेंटर ऑफ कर्वेचर की डेफिनेशन आ जाएगी, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन जो एनसीईआरटी से डायरेक्ट उठकर जो आ जाते हैं ना, वो डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं थ्योरी में, न्यूमेरिकल में सोल्व करना पड़ता है, इट विल टेक टाइम, ठीक है। न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन आपका आराम से पांच मिनट मिनिमम लेगा, मैं एक्सीड कर सकता हूं दस मिनट, पर पांच मिनट मिनिमम लेगा। हमें किसके प्रैक्टिस करनी है ज़्यादा, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस की। न्यूमेरिकल किससे होंगे, एनसीईआरटी से। न्यूमेरिकल प्रैक्टिस आपको करनी है, प्लस आपको थ्योरी प्रैक्टिस करनी है, ये दोनों आपको एनसीईआरटी मिल जाएंगे। और न्यूमेरिकल प्रैक्टिस आप एनसीईआरटी के बैक क्वेश्चन जरूर करना। और मैथ की अगर मैं बात करूं तो मैथ के एनसीईआरटी खत्म कर देना बस खाली। तो न्यूमेरिकल बेस्ड आएंगे, थ्योरी बेस्ड आएंगे, कुछ ऐसे होंगे जो डायरेक्ट हिट होंगे, डायरेक्ट आ गया हिट कर दिया हो गया। कुछ ऐसे होंगे जिसमें आपको सोल्व करने पड़ेंगे और वो सोल्व करने वाले होंगे आपके न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन, या फिर मैथ में आपका पूरा सम सोल्व करना पड़ेगा। ओके, तो यार ये कुछ क्राइटेरिया था, ये कुछ चीज़ें थी जिसमें मैंने आपको बताया कि आप कैसे आ, अच्छे से तैयारी कर पाएंगे। थ्री मंथ्स हैं हमारे पास वैसे, पर मैं 2.5 मंथ आपके लिए लेकर चल रहा हूँ। First priority should be the syllabus, second the NCERT line by line. अगर नहीं हो रही है तो Mcq करो, कम से कम कम से कम 100 Mcq एक चैप्टर करो, बाकी मैंने अपलोड कर दिए अच्छे अच्छे Mcq.
नोट बनाओ, जो भी चीज़ें समझ आ रही है टीचर की उसे स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको नोट बनाओ। दो पेज से ज़्यादा एक्सीड मत करना, एग्जाम टाइम पे कुछ समझ नहीं आने का, कुछ भी समझ नहीं आने का। प्लस थ्योरी और न्यूमेरिकल बेस्ड वाले जो आपके Mcq होंगे उनको थोड़ा सा लेकर चलना, क्योंकि कुछ Mcq होंगे वो थ्योरी बेस्ड होंगे, वो डायरेक्ट हिट होंगे, कुछ Mcq होंगे वो न्यूमेरिकल बेस्ड होंगे, वो डायरेक्ट हिट नहीं होंगे, वो आपको सोल्व करना पड़ेगा। I hope यार ये टर्म फर्स्ट को इतना ज़्यादा टफ मत मानो, 40 और 10, अ, दोनों मिलकर आपके 50 होंगे। मेन फोकस डालो 10 वाले पर, टीचर के संपर्क में रहो, वही आपका 10 मार्क्स देगा। ये वाला 10 मार्क्स जो था ये वही टीचर 10 मार्क्स देगा। तो टीचर के जितना ज़्यादा संपर्क में आया जाए आओ, कुछ चीज़ समझ नहीं आती ये मत करो यार टीचर डांटेगा नहीं, पूछो खुले दिल से पूछो यार फीस क्यों दे रहे हो आप, पूछने के तो दे रहे हो, ठीक है ना। तो टर्म 1 की प्रैक्टिस करनी है हमें, टॉप 3 मंथ्स में हमें बिल्कुल सब क्लियर कर देना है। I hope आप सभी बिल्कुल तैयारी व्यारी कर रहे होंगे, दब के एकदम 2020 Boards एकदम क्रैक करना है। और we have अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम है, 3 मंथ्स ही है, और अभी आगे आगे हमारे पास टर्म 2 के लिए भी काफ़ी ज़्यादा टाइम है, तो I don't think कि कोई भी दिक्कत आने वाली इसमें। और बाकी कमेंट सेक्शन आपका, तो यार कमेंट करो दबा के नीचे कि किस पर वीडियो चाहिए नेक्स्ट। और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, इंस्ट-, इंस्टा पर ईशान 2020 मेरा यूजर नेम है, बाकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फॉलो करो। कोई भी क्वेरी है तो एक बार स्टोरी में मुझे टैग कर दो, I will be answer very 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 soon. तो I hope video अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक बार लाइक वाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी जल्द आपसे मिलते next video. Thank you so much, bye bye, take care, good bye, bye bye.